नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है? अच्छा से तैयारी करते रहिए, आप अपना 100% दीजिए जिससे आपका सफलता इसमें सुनिश्चित हो। और ये आप लोगों के लिए KVS का एग्जाम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छा खासा वैकेंसी भी है। तो जो दोस्त लोग फ्रेशर हैं आप लोग जैसे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अभी तक आप लोगों ने कर भी दिया होगा अप्लाई। जो लोग नहीं किए हैं आप लोग अप्लाई कर दें और अच्छा से तैयारी में लग जाएं। जितना हमसे हेल्प हो पाएगा आपको हेल्प करेंगे, स्पेशल हिंदी में, कंप्यूटर में, जीके जीएस और करंट अफेयर्स में जितना ज़्यादा हमसे हो पाएगा आपको हेल्प करेंगे। आप लोग खुद से भी ज़बरदस्त करें तैयारी, टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज अच्छा से आप लोग पढ़ लें और ज़बरदस्त प्रैक्टिस करें। ओके, आप लोग टारगेट रखें 120 में 100 प्लस का, इजी टू मॉडरेट क्वेश्चन आएगा तो आपका स्कोर 100 से ऊपर आसानी से आएगा। ओके, तो दोस्तों जो भी होगा आपको पहले भी बताए हुए हैं और आगे भी सब कुछ आपको बताते रहेंगे, क्योंकि लास्ट टाइम KVS LDC का एग्ज़ाम हमने दिया भी था और उसमें मेरा सिलेक्शन भी हुआ था और इस LDC का अब नाम हो गया है जैसे हो गया है। तो आपको जैसा कि जीके जीएस का क्वेश्चन दिए थे और धीरे धीरे करके अब कंप्यूटर का भी स्टार्ट कर रहे हैं और फिर हिंदी का भी कर देंगे शुरू और फिर डेली कंटिन्यू आते रहेगा, क्योंकि अभी थोड़ा टाइम नहीं मिल पा रहा है इसलिए डेली या फिर कंटिन्यू वीडियो नहीं आ पा रहा है। कोशिश करेंगे बहुत जल्द आपको कंटिन्यू वीडियो देना शुरू कर दें, जिससे आप एक अच्छा खासा प्रैक्टिस भी कर पाएँ और एक तैयारी भी आपका हो पाएगा। ओके, तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कंप्यूटर के क्वेश्चन के ऊपर और आपको पहले भी वीडियो दिए थे उसमें आपको ये बताए थे कि कंप्यूटर का किस तरह का क्वेश्चन आएगा, आपको अच्छा से दिखाए भी थे कि कंप्यूटर का लेवल क्या है। KVS के एग्जाम में क्या होगा कि जब सीबीटी हो आपका होगा, यानी कि रिटन टेस्ट जो होगा उसमें आपका बेसिक लेवल का क्वेश्चन रहेगा, कुछ एडवांस लेवल का भी रहेगा, लेकिन सीपीटी जो होगा, कंप्यूटर प्रोफेंसी जो होगा टेस्ट, उसमें थोड़ा हाई लेवल का क्वेश्चन आता है। तो आप लोग ऐसा करें कि अभी से ही प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन का तैयारी करें, ऑपरेशनल बेस्ड क्वेश्चन का अच्छा से तैयारी करें, जो आप यदि रिटन टेस्ट में भी हाई लेवल का क्वेश्चन पूछ दिया तो आप लोग आंसर दे सकते हैं। आप लोग बेसिक लेवल से लेकर हाई लेवल तक का तैयारी करें, दोनों तरह के क्वेश्चन पे आप लोग तैयारी करके जाएं, ना ही सिर्फ बेसिक लेवल और ना ही सिर्फ हाई लेवल, आपको दोनों तरह का क्वेश्चन पढ़ के जाना पड़ेगा, दोनों तरह के क्वेश्चन पे आपको तैयारी करके जाना पड़ेगा। ओके, तो दोस्तों हम लोग धीरे धीरे करके बेसिक से हाई लेवल क्वेश्चन तक जाएंगे। जो भी इसमें होगा आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन देने का कोशिश करेंगे कंप्यूटर में, हिंदी में, जीके जीएस करंट अफेयर्स में। ओके, तो दोस्तों आज हम लोग कुछ कंप्यूटर का बेसिक क्वेश्चन देख लेते हैं जो आपके एग्जाम में हेल्पफुल होगा। ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है, एक तरह से यह बेसिक क्वेश्चन है, आप लोग लास्ट तक वीडियो को देखें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा। ओके, पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि जो है स्कैनर द्वारा स्कैन की गई दस्तावेज किस रूप में रहती है। तो जो ये सब क्वेश्चन एग्जाम में खूब आता है। ओके, तो आप लोग जो है अच्छा से देखिए पूरा का पूरा वीडियो। ओके, तो जो है मतलब स्कैनर जो स्कैन करता है वो मतलब जो भी दस्तावेज होता है वो किस रूप में रहता है, बिट मैप जो है इमेज के रूप में रहता है। ओके, तो ये जो है क्वेश्चन एग्जाम में खूब पूछा जाता है। ओके, चलिए दो नंबर क्या है दोस्तों, कॉपी की गई दस्तावेज कहाँ स्टोर रहती है। मतलब हम जैसे कंप्यूटर पे करते हैं ना, जो है माउस से या फिर कीबोर्ड से कॉपी करते हैं, तो वो स्टोर मतलब जो है तत्काल में रहती कहाँ है उस टाइम, तो उसका नाम है, स्टोरेज का नाम क्या है, क्लिप बोर्ड। ये क्वेश्चन बहुत ही भी है। ओके, हाँ, मतलब जो कॉपी होता है दस्तावेज, वो स्टोर जो है रहती है, कहाँ पे रहती है स्टोर? कहीं ना कहीं तो स्टोर तो रहती होगी। हम मतलब जो है यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और फिर मतलब जो है कहीं जाके पेस्ट करते हैं ना, तो वो जो उस टाइम तक जो स्टोर मतलब जो है रहती है वो कहाँ रहती है? क्लिप बोर्ड में। ओके, हाँ, तो आप लोग इसका नाम याद रखिएगा, क्लिप बोर्ड। ओके, चलिए आगे देखें। तीन नंबर क्या है दोस्तों कि कंट्रोल अल्ट तथा शिफ्ट को क्या कहते हैं? मतलब जो कंट्रोल होता है की और अल्ट की और शिफ्ट की को हम लोग कौन सी की कहते हैं? तो उसको कहते हैं मॉडिफायर की। ओके, जो है मतलब इसलिए कि आप कंट्रोल के साथ ये मतलब चलता है, कॉम्बिनेशन में चलता है। ओके, आप जैसे कंट्रोल के साथ मतलब और कोई की को जो है मिला के कोई मतलब अन्य काम हो सकता है, अल्ट को वो जो मतलब अन्य कोई की के साथ जोड़कर मतलब जो है एक साथ जो है दोनों को दबाकर मतलब कोई मतलब जो है अन्य काम किया जाता है, शिफ्ट के साथ कोई अन्य की को दबा के मतलब और कोई काम किया जाता है, इसलिए कंट्रोल अल्ट और शिफ्ट को मॉडिफायर की कहा जाता है। आपको जो है ऑप्शन भी आता है कि इनमें से कौन मॉडिफायर की है, तो इस तीनों का नाम आप अच्छा से रखिए याद, मॉडिफायर की है। ओके, चलिए आगे देखें। चौथा नंबर क्या है दोस्तों कि कंप्यूटर सिस्टम में सभी इनपुट और आउटपुट डिवाइस को क्या कहते हैं? उसको हम लोग हार्डवेयर कहते हैं। जितना भी जो मतलब जो है इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस है उसको हम लोग हार्डवेयर कहते हैं। ओके, हाँ, चलिए आगे देखें। पांचवा नंबर क्या है दोस्तों कि उस हार्डवेयर को क्या कहते हैं जो मुख्य कंप्यूटर सिस्टम का भाग नहीं होता है, उसे अलग से जोड़ा जाता है, उसको कहते हैं क्या? पेरिफेरल डिवाइस। जो कंप्यूटर के चारों ओर जो है लगा रहता है अलग से, सीपीयू जो होता है वो, ओके, हाँ, वो एक तरह से आपका कंप्यूटर होता है। ओके, हाँ, आपका जैसे यहाँ मॉनिटर लग गया, कीबोर्ड लग गया, माउस लग गया, आप जो आती मतलब जो है स्कैनर रख दें, प्रिंटर रख दें, जो भी दे रख, सब पेरिफेरल डिवाइस होता है। इसको जो है मतलब अलग से जोड़ा जाता है, इसलिए इसको कौन सा डिवाइस कहते हैं? Peripheral device. ओके, चलिए आगे देखें। छठा नंबर क्या है दोस्तों कि कीबोर्ड के उस बटन को क्या कहते हैं जिसके अक्षर अपर या लोअर तथा अंक प्रतीक में बदल जाते हैं। यानी कहने का अर्थ हो गया कौन से की को दबाते हैं तो अक्षर जो बड़ा है वो छोटा हो जाता है और जो छोटा है वो फिर बड़ा हो जाता है, जो अंक है वो प्रतीक में बदल जाता है कोई चिन्ह में, तो उस की का नाम क्या है? शिफ्ट की। चलिए आगे देखें, थोड़ा स्पीड में देखें। ओके, सातवां नंबर क्या है, जो है वह कौन सी की है जिसे दबाने पर किसी खुले हुए प्रोग्राम से बाहर आ जाते हैं, तो उसका नाम क्या है? जो है एस्केप की। ओके, आप जो है कीबोर्ड के जो है लेफ्ट कॉर्नर पे देखते होइएगा कि एक जो है एस्केप रहता है की। आप जैसे मतलब कोई भी प्रोग्राम खोले हुए हैं विंडोज, तो आप जो है एस्केप की दबाइएगा तो आप फिर जो उससे बाहर आ जाइएगा। ओके, चलिए आगे देखें। आठवां नंबर क्या है, कीबोर्ड के सहायता से कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने के लिए किस कुंजी संयोजन का प्रयोग किया जाता है। यानी कि मतलब नहीं जो है कंप्यूटर कभी कभी क्या कर जाता है, मतलब जो है हैंग हो जाता है। ओके, तो इसको जो है रीस्टार्ट करने के लिए कंट्रोल अल्ट और जो है डिलीट की दबाइएगा, कंप्यूटर जो है रीस्टार्ट हो जाएगा। चलिए आगे देखें नौवां नंबर किसी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज देखने के लिए माउस टेक्निक क्या है? जो है राइट क्लिक, यानी कि आप मतलब जैसे कोई फाइल है, उस फाइल को आप देखना चाहते हैं कितना जो है एमबी का है या फिर जीबी का है या कुछ है, इस पर जो है कर्सर लाइए, फिर आप जो है करिए मतलब जो है राइट क्लिक, तो उसमें जो है नीचे उसका ऑल टू ऑल प्रॉपर्टीज आएगा। चलिए आगे देखें। चलिए दसवां नंबर क्या है, प्रचलित इनपुट डिवाइस कौन है? कीबोर्ड और माउस। फेमस क्या है? इनपुट डिवाइस। ओके, चलिए आगे देखें। ग्यारह नंबर क्या है कि किसी टेक्स्ट या ऑब्जेक्ट को जो है नीचे मूव करते समय माउस बटन को होल्ड करने को क्या कहते हैं? ड्रैगिंग। ओके, यानी हम किसी जो आते ऑब्जेक्ट को पकड़ के जो लाते हैं नीचे, उसको हम लोग क्या कहते हैं? ड्रैगिंग। चलिए आगे देखें। ट्वेल्व नंबर क्या है कि माउस किस तरह का डिवाइस है, होती है। ओके, तो माउस को हम लोग कहते हैं पॉइंटिंग और जो है ड्राइंग डिवाइस। ओके, हाँ, चलिए तेरह नंबर क्या है कि स्कैनर स्कैन करता है किसको किसको? तो यह जो है टेक्स्ट को भी स्कैन करेगा और पिक्चर को। ओके, दोनों को। चलिए आगे देखें। अधिकांश उत्पादों पर मुद्रित रेखा को क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं बार कोड। ओके, सामान खरीदते हैं अधिकतर पर जो ये मतलब लाइनिंग जो होता है उसे हम लोग कहते हैं क्या? बार कोड। चलिए आगे देखें। पंद्रह नंबर क्या है दोस्तों कि कंप्यूटर पर गेम खेलना आसान बनाता है कौन? तो इसका नाम क्या है? जॉयस्टिक। ओके, और ये जो है जॉयस्टिक क्या है? Input device. ओके, सोलह नंबर क्या है कि कंप्यूटर में हार्ड कॉपी कौन प्रदान करता है? हार्ड कॉपी, हार्ड कॉपी करता है प्रदान कौन? प्रिंटर। ओके, हाँ, चलिए आगे देखें। और इसको प्रिंटेड हार्ड कॉपी भी कहा जाता है। ओके, हाँ, प्रिंटेड हार्ड कॉपी भी कहा जाता है। चलिए आगे देखें। सत्रह नंबर, सत्रह नंबर क्या है कि कंप्यूटर स्क्रीन पे निरूपित पिक्चर के सबसे छोटे एलिमेंट को क्या कहते हैं? मतलब पिक्चर जो होता है उसका जो छोटा जो रूप होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? पिक्सल। ओके, आगे देखें। मुद्रण मतलब प्रिंटिंग को मापने वाला पैमाना का अर्थ क्या है? पैमाना जो होता है डीपीआई, इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ होता है जो है डॉट्स पर इंच। ये पूर्ण रूप एग्जाम में आता है। ओके, कि जो है डीपीआई का पूर्ण रूप क्या होता है? डॉट्स पर इंच। ओके, हाँ, ये जो है प्रिंटिंग का जो स्पीड बताता है कितना इसका मतलब अच्छा से और कितना ज़्यादा प्रिंट निकलेगा। ओके, हाँ, स्पीड। चलिए आगे देखें। सॉफ्ट कॉपी का तात्पर्य है, सॉफ्ट कॉपी क्या होता है? तो जो मतलब स्क्रीन पे प्रदर्शित होता है, मतलब जो है आउटपुट, हमको जो भी कुछ स्क्रीन पे मतलब जो हम लोग काम करते हैं जो भी दिखता है उसको कहते हैं आउटपुट, कहते हैं कौन? सॉफ्ट कॉपी। और जो है इसी का हम प्रिंट ले लेंगे तो वो हो जाएगा हार्ड कॉपी। ओके, चलिए आगे देखें। ट्वेंटी नंबर क्या है दोस्तों कि कंप्यूटर स्क्रीन पर ब्लिंक करने वाले प्रतीक को क्या कहते हैं? उसको कहते हैं कर्सर। ओके, चलिए आगे देखें। जो है दो प्रचलित आउटपुट डिवाइस कौन है? तो वो आपका कौन है? मॉनिटर और प्रिंटर। ओके, चलिए आगे देखें।
कंप्यूटर की समस्त सूचना या आउटपुट देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो मॉनिटर का। ओके, जो भी करते हैं काम वो दिखता कहाँ है? मॉनिटर पे। ओके, चलिए आगे देखें। तेईस नंबर क्या है दोस्तों, बैंकों में सर्वाधिक प्रयोग होने वाली एम आई सी आर का पूर्ण रूप क्या है? इसको माइकर भी कहते हैं। ओके, माइकर हिंदी में लिखता है माइकर। ओके, इसका पूर्ण रूप क्या है? तो इसका है नाम magnetic ink character recognition. Okay, और हिंदी में चुंबकीय स्याही गुण पहचान। ओके, चलिए चौबीस नंबर क्या है कि कैमरा जो कंप्यूटर के साथ लगे रहते हैं जिससे वीडियो चैटिंग कॉन्फ्रेंसिंग इत्यादि करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसका नाम क्या है? वेब कैम। ओके, चलिए आगे देखें। कर्सर के बाईं ओर के करेक्टर को डिलीट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? मतलब ये मान लीजिए क्या है, कर्सर है, और ये क्या है, ए बी सी डी है, यानी कि इसको जो है हटाने के लिए जो है डी को डिलीट करने के लिए हम लोग करते हैं इसका, किसका, बैक स्पेस का। तो ये थोड़ा मतलब आपको आता है कि कर्सर के दाईं ओर या बाईं ओर, तो कर्सर के बाईं ओर का करेक्टर उसको हटाने के लिए हम लोग बैक स्पेस का करते हैं यूज। और इस ओर वाला को हम यदि यदि हटाना चाहें तो दाईं ओर वाला को, तो जो है उसके लिए आइए आगे। कर्सर के दाईं ओर के करेक्टर को डिलीट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो डिलीट की का। ओके, अब आप मानिए कि यहाँ पे ए बी सी डी है। ओके, और कर्सर कहाँ है, ये है। ओके, तो इसको हटाने के लिए, सी को हटाने के लिए हम लोग मतलब जो है दबाएंगे कौन सा की दबाएंगे, डिलीट की, तो ये मतलब हट जाएगा, सी हटेगा, डी हटेगा। ओके, और यदि हम जब जो है दबाएंगे बैक स्पेस तो हटेगा, बी हटेगा और जो है मतलब हटेगा ए, यानी कि कर्सर के दाईं ओर वाला हटाने के लिए डिलीट की और बाईं ओर वाला हटाने के लिए बैक स्पेस की। ओके, चलिए आगे देखें सत्ताईस नंबर कि आवाज़ को टेक्स्ट शब्दों में बदलकर कंप्यूटर को कौन देता है? यानी कि हम जो है आवाज़ से कुछ से मतलब जैसे आजकल गूगल में भी बोलते हैं कुछ, तो उसको जो है टेक्स्ट में जो है लिखने लगता है, तो वो काम करता है कौन? स्पीच जो है रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर ये काम करता है। ओके, आपकी जो है आवाज़ को वो जो टेक्स्ट में बदलना शुरू कर देता है। चलिए, संपूर्ण पेजों को सेलेक्ट करने के लिए शॉर्टकट की, यानी कि आप जो काम कर रहे हैं तो ये जो है दबाइएगा कंट्रोल ए मतलब ऑल, पूरा का पूरा एक दो तीन चार, दो पेज रहे, चार पेज रहे, एक पेज रहे, दस पेज रहे, ऑल टू ऑल क्या हो जाएगा, सेलेक्ट हो जाएगा। अब आप उसको छोटा करें, बड़ा करें, कलर करें, जो आपको करना है कर सकते हैं। ओके, तो कौन, कंट्रोल ए। चलिए आगे देखें, किसी दस्तावेज या टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल सी। ओके, और यह कॉपी की हुई जो मतलब स्टोर कहाँ पे रहती है, हम लोग स्टार्टिंग में किए थे चर्चा क्लिप बोर्ड में। ओके, हाँ, चलिए कंट्रोल सी से कॉपी। चलिए, किसी दस्तावेज या टेक्स्ट को कट करने के लिए शॉर्टकट की मतलब कंट्रोल प्लस एक्स जो है दोस्तों, आज जो है ये तीस क्वेश्चन था। ओके, यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप जो लाइक कर दें, कमेंट भी करें। ओके, और आप जो है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक जो अच्छा से वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।